Hello guys, welcome back to our channel Simplified Study Official. तो गाइस आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं इंग्लिश की बुक से the Model Millionaire एंड आज इसकी फुल समरी देखने वाले हैं एंड इसके हैंड रिटन जो नोट्स हैं जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, ठीक है, एंड इसकी जो समरी है मतलब एकदम हैंड रिटन नोट्स जिसमें आपके एक तो समरी रहने वाली है और साथ ही साथ गाइज आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहे वो शॉर्ट हो लॉन्ग हो जो प्रीवियस ईयर वाले हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट वाले मैंने खुद एनालाइज करके नोट्स बनाए अपने हैंड रिटन। अगर वो चाहते हो तो उसके लिए आपको चैनल की जो मेंबरशिप है गोल्ड मेंबरशिप वो ज्वाइन करनी पड़ेगी, ठीक है, वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, आज की वीडियो में समरी देखने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं। अब जब इसका नाम क्या है, ए the Model Millionaire, ठीक है। अब जो ये स्टोरी है ये किस किसने लिखी है, यानी कि इस स्टोरी का राइटर कौन है, ओस्कर वाइल्ड, ठीक है। एंड ये इमेजिनरी एंड शॉर्ट स्टोरी है, ठीक है, मतलब जो ये राइटर हैं वो बेसिकली शॉर्ट स्टोरीज मतलब छोटी छोटी स्टोरीज लिखते हैं, नॉवेल्स लिखते हैं एंड प्लेज लिखते हैं, ठीक है। एंड जो ये स्टोरीज लिखते हैं उनकी हाई मोरल स्टैंडर्ड्स होते हैं, ठीक है, मतलब उनकी कह सकती हो उसमें ह्यूमैनिटी एंड अंडरस्टैंडिंग जो है हमें स्टोरी की वो अच्छे तरीके से पता चलती है, ठीक है। एंड इस स्टोरी में कुछ ड्रामेटिक टर्न आने वाला है, वो कौन सा आने वाला है उसके लिए पूरी वीडियो देखो। अब बेसिकली इस स्टोरी में सबसे पहले हमें ये बताया गया है, चाहे आप जितने भी मर्जी हैंडसम हो, जितने मर्जी ब्यूटीफुल हो, जितने मर्जी आप अच्छे दिखने वाले हो, अगर आपके पास पैसा नहीं है तो उसका कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है। आप चाहे दिखने में जितने मर्जी अच्छे हो, अगर आपके पास पैसा यानी कि आप रिच नहीं हो, आपके पास बिल्कुल भी मनी नहीं है, तो वो सारी चीज़ें मतलब आपकी जो सुंदरता है वो क्या है, यूज़लेस है। और नेक्स्ट हमें बताया गया जो रोमांस है, ठीक है, जो रोमांस है वो जस्ट फॉर रिच पीपल है, ठीक है। मतलब यहाँ पे बताया गया है कि जो भी लव है या रोमांस है ये पुअर पीपल के लिए नहीं है। अब जो पुअर पीपल है उनको प्रैक्टिकल होना पड़ता है अपनी लाइफ में, अपनी लाइफ की लाइफ में छोटी छोटी चीज़ों के बारे में, मतलब छोटी छोटी अगर हम खर्चों की भी बात करें, ठीक है, डेली जो एक्सपेंसेस है उसके लिए भी हमें क्या करना पड़ता है, जो पुअर पर्सन होता है, ठीक है, जो पुअर पीपल होते हैं उन्हें सोचना पड़ता है, बट रिच पर्सन के लिए हर चीज़ क्या होती है, ईजी होती है। नेक्स्ट हमें इस स्टोरी में बताया गया है कि एक परमानेंट इनकम या फिर एक पैसा हमारे पास परमानेंट इनकम होना, अगर मान लो एक पर्सन है, एक पर्सन दिखने में बहुत अच्छा है, ठीक है, हैंडसम है, एंड दूसरा पर्सन दिखने में इतना अच्छा नहीं बट उसके पास पैसा है, तो मतलब दोनों में से कौन सा बेस्ट है, जिसके पास पैसा ही है या फिर जिसके पास परमानेंट इनकम है। मतलब यहाँ पे बताना, जो यहाँ पे जो स्टोरी राइटर है वो हमें क्या बताना चाहता है कि अगर आपके पास पैसा है तो वेल एंड गुड है, मतलब उसके सामने आपकी जो ब्यूटी है, आपका जो आप जितने भी हैंडसम हो वो उसका कोई काम नहीं है। मतलब यहाँ पे किसको कह सकते हो प्रायोरिटी दी गई है, मनी को, रिच पर्सन को। अब गाइस यहाँ पे हम जो स्टोरी पढ़ने वाले हैं उसमें एक लड़का जो दिखने में बहुत ही अच्छा है, बहुत ही हैंडसम है, ठीक है, उसका नाम क्या है, ह्यूजी, ठीक है, तो उसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। अब जो गाइस ह्यूजी है ना वो दिखने में बहुत ही अच्छा है, ठीक है, बहुत ही हैंडसम है, बट इंटेलिजेंट नहीं है ना, उसके पास कोई पर्सनल इनकम है, यानी कि परमानेंट इनकम उसके पास नहीं है। जो ह्यूजी है वो दिखने में बहुत ही ज़्यादा गुड लुकिंग है, ठीक है, crisp brown and grey eyes है उसकी, ठीक है, एंड वो लड़कों एंड लड़कियों में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है क्योंकि वो दिखने में इतना अच्छा है, ठीक है, इतना हैंडसम है। तो यहाँ पे उसकी मतलब बताया गया वो कितना चार्मिंग है, कितना गुड लुकिंग है।
उसके पास सारी क्वालिटी उसकी हेयर्स भी अच्छे हैं, आइज़ भी अच्छी हैं, ठीक है, उसके कलर भी अच्छा है, ठीक है, उसकी जो कह सकते हो पूरा जो उसका फेस है वो एकदम बहुत अच्छा है, ठीक है, they have he having nice body, मतलब हर चीज़ उसके पास अच्छी है, बट जस्ट उसके पास क्या है, एक क्वालिटी नहीं है। कौन सी क्वालिटी है? पैसा बनाने की, मतलब उसके पास कोई परमानेंट जॉब या परमानेंट इनकम नहीं है, ठीक है, मतलब वो पुअर है। और साथ ही साथ ना उसको कोई भी मनी अपने फादर से मिली है, ठीक है। कई बार ऐसा होता है ना कि अगर एक पर्सन गरीब भी होता है तो उसे पता चलता है मेरे मेरे फादर के पास इतनी दौलत थी, ठीक है, वो उसको मिल जाती है, उसके फादर के पास भी कोई पैसा नहीं होता है। और देखो अब जो ह्यूजी है ना वो पैसा कमा रहा है, ना उसके पास पैसा कमाने की क्वालिटी है, ना उसके अपने फादर से कोई भी प्रॉपर्टी वगैरह या फिर मनी मिली है, तो वो मतलब अपना गुजारा कैसे कर रहा है। उसकी एक क्या होती है, आंट होती है, ओल्ड आंट, ठीक है, मतलब उसकी आंटी होती है एक, एंड वो उसको पूरे साल का टू हंड्रेड पाउंड्स देती है, जिसके, जिस पे ही उसने अपना गुजारा करना होता है, ठीक है, खाना पीना होता है, जो भी इधर उधर जाने का जो खर्चा होता है वो सारा वो उसी में से करता है, ठीक है। मतलब 200 पाउंड में उसने एक साल का अपना गुजारा करना होता है। अगर हम सिंपल कहें, जो ह्यूजी है ना वो एक हैंडसम यंग मैन है, बट उसके पास कोई भी प्रोफेशन, कोई भी ऐसी क्वालिटी नहीं है जिससे वो पैसा बना सकता है, पैसा कमा सकता है। अब हमने ह्यूजी के बारे में पढ़ा। नेक्स्ट इस स्टोरी में एक न्यू करैक्टर इंट्रोड्यूस होता है, ह्यूजी का फ्रेंड, ठीक है, जिसका नाम है एलन ट्रेवर। अब जो एलन ट्रेवर है ना वो बहुत ही प्रोफेशनल पेंटर है, ठीक है, बहुत ही बड़ा, बहुत ही प्रोफेशनल वो क्या है, पेंटर है। एंड वो अपने ब्रश के साथ मास्टर है, मतलब अगर उसके हाथ में ब्रश हो एंड सामने कैनवस हो तो वो इतनी अच्छी पेंटिंग करता है, मतलब एकदम प्रोफेशनल तरीके से, मतलब अगर उसके हाथ में एक ब्रश है तो बस वो ड्राइंग करता ही जाता है। जो ह्यूजी है उसको एक परमानेंट एंट्री मिली होती है ट्रेवर्स के स्टूडियो, यानी कि उसका ह्यूजी का जो फ्रेंड है एलन ट्रेवर, एलन ट्रेवर जो है और ह्यूजी है ये बहुत ही पक्के दोस्त हैं, ठीक है, बहुत ही पक्के मित्र हैं, ठीक है, बेस्ट फ्रेंड्स हैं। एंड इसके कारण जो ट्रेवर का स्टूडियो होता है, एलन ट्रेवर का एक स्टूडियो होता है जहाँ पे वो खड़ा होकर पेंटिंग बनाता है, ठीक है, सामने मॉडल्स को बिठाता है, उसकी पेंटिंग बनाता है, वो उसका स्टूडियो होता है जहाँ पे वो पेंटिंग करता है। और वहाँ पे जो ह्यूजी है उसको परमानेंट एंट्री मिली होती है, मतलब वो कभी भी आ जा सकता है क्योंकि वो उसका बेस्ट फ्रेंड होता है। अब एक दिन क्या होता है, जो ह्यूजी है वो लोरा के घर जा रहा होता है। लोरा कौन है? जिसे ह्यूजी प्यार करता है, ठीक है, लव करता है एंड जिससे वो मैरिज भी करना चाहता है। अब जो ह्यूजी है वो लोरा के घर जा रहा है और रास्ते में जो ट्रेवर का स्टूडियो, यानी कि उसके जो बेस्ट फ्रेंड एलन ट्रेवर का स्टूडियो पड़ता है। अब वो कहता है कि ऐसा करता हूँ, रास्ते में मेरे बेस्ट फ्रेंड का घर तो स्टूडियो तो पड़ ही रहा है, चलो उससे मिल के चलता हूँ। अब जैसे ही जो ह्यूजी होता है वो उसके स्टूडियो में जाता है तो जो एलन ट्रेवर है वो अपनी पिक्चर को कुछ फाइनल टचेस दे रहा होता है, मतलब पिक्चर उसने बनाई होती है और उसको फाइनल टचेस दे रहा होता है, ठीक है। और जो ये पिक्चर होती है एक बैगर की होती है, यानी कि एक भिखारी की होती है, ठीक है। अब जैसे मैंने आपको बताया जो एलन ट्रेवर है वो अपने स्टूडियो में पेंटिंग कर रहा होता है, ठीक है। जैसे ही वो मतलब हमेशा वो पेंटिंग करता है, सामने कोई मॉडल बिठा बिठा लेता है, ठीक है, कोई सुपरस्टार लगा लो या कोई भी ऐसा पर्सन बिठा लेता है, उसकी वो पेंटिंग बनाता है। बट आज वो किसकी पेंटिंग बना रहा था जब ह्यूजी उसके स्टूडियो में गया, वो एक भिखारी था, ठीक है, बैगर उसकी बना रहा था और वो जो बैगर था वो सामने बैठा हुआ था, ठीक है।
अब ये सीन चल रहा होता है कि जो ट्रेवर है वो अपनी पेंटिंग को फाइनल टचेस दे रहा होता है, सामने जो भिखारी है मॉडल बैठा होता है, ठीक है, और ह्यूजी साइड पे खड़ा होता है या बैठा होता है। फिर क्या होता है, जो एलन ट्रेवर का एक सर्वेंट होता है वो एलन ट्रेवर के पास आता है और वो कहता है कि जो फ्रेम मेकर है ना वो आपको, आपसे कुछ बात करना चाहते हैं। तो एलन जो ट्रेवर है वो वहाँ से चले जाता है, मतलब उस स्टूडियो में चले जाता है। अब उस स्टूडियो में सिर्फ दो जने रह जाते हैं। कौन रह जाता है? एक तो वो बैगर जो भिखारी जो मॉडल बना हुआ था जिसकी पिक्चर बन रही थी, और दूसरा कौन रह जाता है? हमारा ह्यूजी, ठीक है। अब जो ओल्ड बैगर जो वो भिखारी होता है ना, बूढ़ा भिखारी जो जिसकी वो पिक्चर बना रहा होता है, वो क्या करता है, एडवांटेज ले लेता है कि ट्रेवर वहाँ से चले गया, चलो इसका एडवांटेज ले लेते हैं। वो क्या करता है, एक वुडन का बैठने की जगह होती है, बेंच होता है, ठीक है, वहाँ पे वो ओल्ड बैगर जो है वो बैठ जाता है, मतलब थोड़ा रेस्ट करने लग जाता है, क्योंकि ड्राइवर तो चले गया, वो कहता है चल थोड़ी देर में बैठ जाता हूँ, थक गया हूँ खड़ा खड़ा। तो ह्यूजी जो है उस भिखारी की तरफ देखता है और वो देखता है कि ये तो बहुत ज़्यादा बेचारा दुखी लग रहा है, ठीक है, उसको उस पर तरस आ जाता है। तो वो अपनी पॉकेट में हाथ मारता है, ठीक है, कि कुछ पैसा निकले, ठीक है, कुछ मनी निकले, मैं इसको दे दूँ। तो अब वो देखता है कि उसके हाथ में एक पाउंड उसे मिलता है, तो वो बैगर के हाथ में उस भिखारी को एक पाउंड होता है वो उसे दे देता है। अब जो वो एक पाउंड था वो इसलिए उसने रखा था ताकि वो अपने घर वापस जा सके, कोई टैक्सी या कैब कर ले, ठीक है। बट वो क्या करता है, उसे वहाँ पे दे देता है एंड उसके हाथ में वो पाउंड रख के एक अच्छी सी स्माइल करके वहाँ से चले जाता है। एंड उसके बाद जो बैगर है, वो भिखारी है, वो ह्यूजी की जो चैरिटी है उसके लिए उसे thanks करता है। अब जैसे मैंने आपको कहा कि जो ह्यूजी है उसने वो जो उसके पास पाउंड था वो उसने इसलिए रखा था कि जो जब वो घर वापस जाएगा तो वो कैब कर लेगा, ठीक है, या टैक्सी कर लेगा। बट वो उसने पाउंड तो उस भिखारी को दे दिया, तो वो बेचारा पैदल अपने घर चले जाता है। तो गाइस उसी नाइट क्या होता है, उसी रात क्या होता है, जो ह्यूजी है वो क्लब में जाता है एंड फिर से उसका जो बेस्ट फ्रेंड है एलन ट्रेवर, उससे उसके पास बैठता है, ठीक है, उससे बातें कर रहा होता है। और एलन ट्रेवर से ह्यूजी पूछता है कि जो तुम पिक्चर बना रहे थे वो कैसी, मतलब बन, तुम्हारी कंप्लीट हो गई है, बन गई, उसके बारे में पूछता है। और एलन ट्रेवर बताता है कि ये जो मॉडल था वो उस भिखारी की जो मैं पिक्चर बना रहा था उसके बारे में बात करता है। मतलब ह्यूजी एंड जो एलन ट्रेवर है, पहले जो ह्यूजी है उसकी पेंटिंग के बारे में पूछते हैं तुम्हारी पेंटिंग कैसी बन रही है, बन गई है या नहीं है, ठीक है। उसके बाद जो ह्यूजी है वो एलन ट्रेवर को अपनी लाइफ के बारे में बताता है, अपनी लाइफ की प्रॉब्लम्स के बारे में बताता है। जैसे मैंने आपको कहा जो एलन ट्रेवर, मतलब एलन ट्रेवर की अगर हम बात कर रहे हैं, जो ह्यूजी एंड लोरा हैं वो एक दूसरे से लव करते होते हैं, ठीक है, एंड मैरिज करना चाहते हैं। तो ह्यूजी जो है वो लोरा के फादर के पास जाता है और लोरा का जो फादर है वो ह्यूजी को कहता है कि मैं एक शर्त पे ही तेरी मैरिज करूँगा लोरा के साथ, अगर तू मुझे टेन थाउजेंड पाउंड्स अगर मुझे ला के दे देता है, टेन थाउजेंड पाउंड्स मुझे ला के दे देता है, तो मैं तेरी लोरा से शादी कर दूँगा, ठीक है। बट ह्यूजी मैंने जैसे आपको बताया वो दिखने में बहुत अच्छा है, बट उसके पास क्वालिटी ऑफ अर्निंग मनी नहीं है, ठीक है, तो वो बहुत ज़्यादा टेंस्ड हो जाता है। वही चीज़ वो किसको बता रहा है, एलन ट्रेवर को बता रहा होता है। फिर ऐसे बातचीत चल ही रही होती है। फिर जो ह्यूजी है वो एकदम से हैरान हो जाता है। हैरान क्यों हो जाता है? क्योंकि जो एलन ट्रेवर है बातचीत में वो बताता है कि जो वो भिखारी था ना, जो स्टूडियो में वो भिखारी था, वो असल में पूरे यूरोप का सबसे अमीर आदमी था जो उस दिन भिखारी बना हुआ था, ठीक है। तो ये सुन के ना ह्यूजी एकदम हैरान हो जाता है, क्योंकि उसने तो उसे भिखारी समझ के एक पाउंड उसके हाथ में दे दिया, ठीक है। तो उसको मतलब बहुत ज़्यादा हैरानी आती है। एक्चुअली वो रिचेस्ट मैन था यूरोप का, जिसका नाम है बैरन हैसबर्ग, ठीक है। अब वो एलन ट्रेवर को बताता है कि मैंने तो उसे इस तरीके से ऐसे उसके हाथ में पाउंड दे दिया, ठीक है, मुझे तो ऐसा लगा वो भिखारी है। एंड वो फिर एलन ट्रेवर को कहता है कि भाई ये बात किसी को बताना मतलब मेरी तो बेइज्जती हो जाएगी, है ना, कि मैंने पूरे मतलब यूरोप के सबसे अमीर आदमी को मैंने एक पाउंड दे दिया, ठीक है, मतलब उसको भिखारी समझ के मैं उसको पैसा दे आया। तो अगली मॉर्निंग क्या होता है, जो ह्यूजी है वो अपने घर में बैठ के ब्रेकफास्ट खा रहा होता है, ठीक है, ब्रेकफास्ट कर रहा होता है। तो एक ओल्ड जेंटलमैन आता है, ठीक है, और ह्यूजी को एक लेटर दे देता है, ठीक है, एक चिट्ठी लाता है उसके लिए और कहता है ह्यूजी ये आपके लिए है चिट्ठी, एंड ये जो चिट्ठी है ये बैरन हैसबर्ग की तरफ से है, ठीक है। एंड जो एनवलप होता है वो एकदम सील होता है, यानी कि बंद होता है, एंड लेटर के ऊपर लिखा होता है a wedding present to Hughie and Laura from old beggar. अब उस लेटर पे, अब ये लेटर किसने भेजा है, वो रिचेस्ट मैन जो यूरोप का सबसे अमीर आदमी है, उसने ह्यूजी को एक लेटर भेजा है और उस पर लिखा हुआ है कि शादी की, शादी का एक प्रेजेंट किसके लिए, ह्यूजी एंड लोरा के लिए, उस भिखारी की तरफ से, ठीक है। अब जो ह्यूजी है वो एकदम घबरा जाता है कि भाई मैंने तो उसको क्या किया था, उसको भिखारी समझ के मैंने तो उसको पैसा दे दिया था, पता नहीं इस एनवलप में क्या होगा। तो वो उस एनवलप को बड़ा सरप्राइज़ होके मतलब डर के खोलता है। जैसे वो खोलता है उस एनवलप में से निकलता है एक चेक निकलता है दस हज़ार पाउंड का। अब एलन ट्रेवर जो है वो किसका दोस्त है, ह्यूजी का। ह्यूजी ने उससे बात की थी कि ऐसे लोरा का मुझे फादर कह रहा है कि दस हज़ार पाउंड लाओ और मैं तुम्हारी शादी कर दूंगा। तो वो चीज़ वो आगे बैरन हैसबर्ग को बता देता है, ठीक है। एंड इसीलिए जब मैंने आपको बताया कि ह्यूजी ने जो हमारा बैरन हैसबर्ग था उसे भिखारी समझ के उसने पैसा दिया था, उस पर क्या किया था, तरस किया था। तो यहाँ पे उसके बदले में बैरन हैसबर्ग ने क्या किया है, दस हज़ार पाउंड का जो चेक है वो किसके लिए भिजवा दिया है, ह्यूजी के लिए। अब क्या होता है, ह्यूजी जो है वो दस हज़ार पाउंड्स जाके लोरा के फादर को देता है एंड दोनों की मैरिज तय हो जाती है। मैरिज के दिन क्या होता है, जो एलन ट्रेवर होता है वो बेस्ट मैन होता है। अब जो बैरन हैसबर्ग हैं वो स्पीच दे रहे होते हैं पार्टी में, ठीक है। एंड जो एलन ट्रेवर है वो स्पीच मतलब वहाँ पे बोलता है कि जो मिलियनर मॉडल है, the millionaire models are rare enough but by Jove model millionaire are real still, ठीक है। तो ये चीज़ वो कहते हैं। इसका एक क्वेश्चन भी है जो मैं आपको जो नोट्स प्रोवाइड करूँगी उसमें बताने वाली हूँ, ठीक है। नोट्स के लिए आपको हमारी जो गोल्ड मेंबरशिप है वो ज्वाइन करनी पड़ेगी। हैंड रिटन नोट्स हैं, प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन है वो भी सारे उसमें मैं कवर करने वाली हूँ। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ ज्वाइन बटन जो है गोल्डन मेम-, गोल्ड मेंबरशिप का उसे आप ज्वाइन कर सकते हो। जो सिल्वर वाली मेंबरशिप है वो क्लास ट्वेल्थ तक है, ठीक है। उससे आगे के जो आपके चा-, चैप्टर्स आ गए उसके लिए आपको गोल्ड मेंबरशिप ज्वाइन करनी पड़ेगी, जिसमें आपको सारे चैप्टर्स के मैं जो important questions and hand written summary जो है वो प्रोवाइड करने वाली हूँ। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.